काचरी और हरी मिर्च की सब्जी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Marwadi Reena Kitchen Hindi में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हरी मिर्च और काचरी की सब्जी। वैसे तो राजस्थान में बनाई जाती है और सबसे अधिक इसे राजस्थान में पसंद किया जाता है, लेकिन ये सब जगह पाई जाती है और सभी जगह पर इसे बनाया जाता है। मैं आपके लिए काचरी और हरी मिर्च की न्यू रेसिपी लेकर आई हूँ, तो आइए शुरू करते हैं काचरी और हरी मिर्च की सब्जी बनाना। मैंने यहाँ ये 500 ग्राम काचरी ली है। ये छोटी बड़ी साइज़ दोनों दोनों साइज़ की मिक्स काचरी है और ये पकी हुई है। इन दिनों में ये बिल्कुल कड़वी नहीं आती है। छः से आठ मैंने यहाँ हरी मिर्च ली है और लहसुन लिया है। अब हम काचरी को कट करते हैं। बड़ी साइज़ की काचरी है तो इनको छोटे छोटे पीसेज में कट करेंगे। सबसे पहले काचरी का ये ऊपरी हिस्सा है ना, इसको हमें हटाकर अलग कर देना है और इसे हम इस तरीके से दो पीसेज में कट करके और बाकी पीसेज में हम छोटे छोटे कर लेंगे। ये कड़वी नहीं है, इस मौसम में काचरी है ना जो पकी हुई होती है तो ये बिल्कुल भी कड़वी नहीं होती। कभी कभार ये कड़वी भी निकल जाती हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि कड़वी निकलती ही नहीं है, निकल भी जाती हैं तो आप इन्हें टेस्ट करके ही कट कीजिए। ये पकी हुई हैं तो मुझे इनको टेस्ट करने का आवश्यकता महसूस नहीं हो रहा। सारी काचरी मैंने कट कर ली है, हरी मिर्च भी बारीक टुकड़ों में कट कर लिया और लहसुन भी दरदरा कूट लिया है। थोड़ा मैं अलग तरीके से काचरी की सब्जी बनाना बता रही हूँ। इस तरीके से बनाओगे तो सब्जी का टेस्ट है ना दुगना हो जाएगा। कटी हुई काचरियों में हम एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और ऐड किया है, एक छोटा चम्मच नमक ऐड किया है। इस मसाले को हम अच्छा सा मिक्स कर देंगे। डिफरेंट तरीका सिर्फ यही है, इसमें हम मसाले को इस तरीके से मिक्स कर लेंगे पहले से ही, तो ये काचरी में अच्छा सा मिक्स हो जाएगा। आप इस तरीके से बनाकर देखिए, सब्जी बहुत टेस्टी लगेगी। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस को ऑन करेंगे और उस पर रखेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे हम एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। सरसों के तेल की जगह है आप और भी तेल इसमें यूज कर सकते हो, लेकिन सरसों के तेल में ये सब्जी बहुत स्वादिष्ट बनती है। सरसों के तेल को अच्छे से पका लेना है और जब तेल पक जाएगा तब जीरा डालेंगे और साथ ही में दरदरा कुटा हुआ लहसुन डालेंगे। लहसुन की मात्रा इसमें थोड़ी अधिक रखिए, सब्जी बहुत स्वादिष्ट लगती है। और सबसे पहले हम जीरे के साथ में लहसुन को पकाएंगे। लहसुन पक चुका है, अब इसमें हरी मिर्च डालेंगे और अच्छा सा इसे मिक्स कर लेंगे।
आप इसी टिप्स के साथ में ये सब्ज़ी बनाइए, आपको बहुत अच्छी लगेगी और कम समय में बनकर तैयार हो जाती है। हरी मिर्च पर जब हल्की सी कोटिंग आ जाए तब इसमें डालेंगे काचरी। काचरी में ही हमने आपके सामने सारा मसाला ऐड कर दिया है, जो भी हमें आवश्यकता है। अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे गैस का फ्लेम लो करके पका लेंगे। इस तरीके से सब्जी हमारी बनकर तैयार हो जाएगी, लेकिन अभी पूरी तरीके से सब्जी बनी नहीं है। अब इसमें डालेंगे हम एक छोटा गिलास पानी। पानी की मात्रा सब्जी के अनुसार रखिए। 500 ग्राम काचरी में मैंने यहाँ एक छोटा गिलास पानी डाला है। पानी डालने के बाद में गैस का फ्लेम हम थोड़ा हाई कर देंगे और इसे हम ढक्कन लगा के 10 मिनट तक पकाएंगे। 10 मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स। 10 मिनट बाद में ढक्कन हटाकर देखते हैं और ये देखिए काचरी की सब्जी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। अभी इसमें हल्का पानी नज़र आ रहा है तो 5 मिनट इसे वापस पकाएंगे ढक्कन लगा के। 5 मिनट हो चुके हैं, कढ़ाई का ढक्कन हटाकर देखते हैं और ये देखिए फ्रेंड्स सब्जी का कलर कितना बढ़िया आया है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे क्योंकि काचरी की सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है और इसका कलर भी कितना बढ़िया आया है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और कढ़ाई को गैस से नीचे उतार लेंगे। सर्व करते हैं हरी मिर्च और काचरी की स्वादिष्ट सब्जी। आप इस सब्जी को बाजरे की रोटी या गेहूं की रोटी और पराठे के साथ में सर्व कीजिए, ये सब्जी बहुत स्वादिष्ट लगेगी। यदि फ्रेंड्स आपको मेरी ये रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आई हो तो रेसिपी को लाइक शेयर ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें और आल बटन को दबाएं ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और मेरे YouTube channel Marwadi Reena kitchen Hindi को ज़रूर सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको न्यू रेसिपी क्या लेकर आऊँ। तैयार है हमारी हरी मिर्च और काचरी की स्वादिष्ट सब्जी। तब तक आप एंजॉय कीजिए। काचरी और हरी मिर्च की सब्जी खाने में बहुत अच्छी लगती है। आप इसे एक बार ज़रूर बनाइए, आपका बार-बार बनाने का मन करेगा। Thank you.